Hello everyone, welcome to Currentopedia. आज है 5 फरवरी और 5 फरवरी से जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बन सकते हैं हम उन सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो लेक्चर की PDF आप हमारे टेलीग्राम चैनल Currentopedia को ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से भी आप इस वीडियो लेक्चर की PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और हमेशा की तरह आज का हमारा सवाल है, इनमें से कौन सा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में नहीं है? कौन सा नेशनल पार्क है जो मध्य प्रदेश में नहीं है? तो जो आपके ऑप्शंस हैं वो हैं Bandhavgarh, Indira Priyadarshini Pench national park, Madhav national park और बंदीपुर नेशनल पार्क। तो कौन सा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में नहीं है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और इसका आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनकर एक नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया है? तो इनकी जो उम्र है वो है मात्र 25 साल और इनको 2011 में जब ये 15 साल की थी तभी इनको लाइसेंस दे दिया गया था और जो कॉमर्शियल लाइसेंस था इनको मिला था 2017 में और इनका नाम है आयशा अजीज़, आयशा अजीज़ और ये हैं जम्मू एंड कश्मीर से, ये हैं जम्मू एंड कश्मीर से। तो ये पहली महिला पायलट बन गई हैं सबसे कम उम्र की। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो जो राजेंद्र आर्या हैं, राजेंद्र आर्या जो एक महिला हैं, ये है बीएससी में और ये मात्र हैं 21 साल की और ये सबसे कम उम्र की मेयर बनी है, सबसे कम उम्र की मेयर बनी है। कहाँ की? केरला की जो राजधानी है तिरुवनंतपुरम की, केरला की राजधानी जो तिरुवनंतपुरम है उसकी सब वहाँ की ये मेयर बनी है और ये देश की सबसे कम उम्र की मेयर है। इनकी एज है मात्र 21 साल। और जो भावना कांत हैं, ये अभी जो हमने 72वां गणतंत्र दिवस मनाया जिसमें बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी ने भी हिस्सा लिया था, तो उस परेड में पहली महिला है जो फायर फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला है परेड के दिन। और जो हिना जायसवाल है, ये हैं पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर, पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर हिना कांत। और जो सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है ये है आयशा अजीज। अगला क्वेश्चन है, अमेजॉन के फाउंडर जो जेफ बेजोस हैं उन्होंने अभी ये कहा कि मैं सीईओ का पद छोड़ दूंगा, तो इसके बाद जो सीईओ बनेंगे अमेजॉन के वो कौन बनेंगे? तो ये बनेंगे एंडी जेसी, एंडी जेसी। और ये अभी अमेजॉन जो वेब सर्विसेज हैं, जो वेब सीरीज लॉन्च करती है, उसके अभी ये सीईओ हैं। और अमेजॉन जो बना था वो 1994 में बना था और इसके जो आधारशिला जो इसकी रखी थी वो रखी थी जेफ बेजोस ने। तो एंडी जेसी बनेंगे और ये कब से बनेंगे? ये 1 जुलाई 2021 से इसका कार्यभार संभालेंगे। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो जो संदीप कटारिया हैं ये बाटा के ग्लोबल सीईओ बने हैं अभी हाल ही में, ग्लोबल सीईओ बने हैं और ये पहले भारतीय हैं। और जो अरविंद कृष्णा है ये आईबीएम के अध्यक्ष बने हैं, आईबीएम के जो भारतीय मूल के हैं। और जो सत्य नडेला हैं वो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं, जो भी एक भारतीय मूल के हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। और जेफ बेजोस की एक कंपनी है ब्लू ओरिजिन, ब्लू ओरिजिन, तो इसको भी आपको याद रखना है। हाल ही में भारत का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक कहाँ पे लॉन्च किया गया है? तो एम्प्यूटी क्लिनिक क्या होता है? ये बेसिकली जो आर्गन होते हैं या अंग होते हैं उनको काटने का काम यहाँ पे किया जाता है। जैसे कभी-कभी किसी पेशेंट की हालत ऐसी हो जाती है कि कोई अंग उसका काफ़ी ख़राब हो जाता है या सड़ जाता है तो उसको काटना पड़ता है उसकी जान बचाने के लिए। तो एम्प्यूटी क्लिनिक में ये काम किया जाता है। तो ये लॉन्च हुआ है चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में जो कि हरियाणा और पंजाब की कैपिटल है, हरियाणा और पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़ में। यहाँ पे लॉन्च किया गया है एम्प्यूटी क्लिनिक। और चंडीगढ़ में ही है रॉक गार्डन जो कि बनवाया था नेक चंद ने, रोज़ गार्डन है यहाँ पे। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो अभी हाल ही में कोझिकोडे में जेंडर पार्क स्थापित किया गया है। जेंडर, भारत का पहला जेंडर पार्क जो स्थापित किया गया है वो कोझिकोडे में किया गया है। भुवनेश्वर में अभी फायर पार्क स्थापित किया गया है पहला, और भुवनेश्वर में ही होगा 2023 में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होगा 2023 में राउरकेला और भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर के कलिंगा और राउरकेला के बीजू पटनायक स्टेडियम में। और पहला वॉर मेमोरियल जो बना था वो दिल्ली में बना था, और सिग्नेचर ब्रिज भी दिल्ली में बना था, तो ये भी आपको याद रखना। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री द्वारा बेंगलुरु में स्थित हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी हॉल की लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की दूसरी प्रोडक्शन लाइन का उद्घाटन किया गया? जो एलसीए है यानी लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस का वो दूसरा जो यूनिट का उद्घाटन किया गया है तो उस किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है राजनाथ सिंह के द्वारा, जो कि हमारे हैं डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा। और अभी आपको पता होगा कि एरो एरो एयर शो चल रहा है, एरो इंडिया एयर शो चल रहा है कहाँ पे? बेंगलोर में। और इसको आयोजित कौन कर रहा है? DRDO, defence research development organisation, जिसके हेड हैं जी सतीश रेड्डी, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। तो राजनाथ सिंह ने तेजस की दूसरी प्रोडक्शन लाइन का उद्घाटन किया। और राजनाथ सिंह जी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है यानी ये कहाँ से लोकसभा सांसद हैं, तो ये हैं लखनऊ के, लखनऊ से लोकसभा सांसद हैं। नितिन गडकरी कहाँ से लोकसभा सांसद हैं? ये हैं नागपुर से। निर्मला सीतारमन ये हैं राज्यसभा सांसद कर्नाटका से। और अमित शाह जो होम मिनिस्टर हैं इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है गांधीनगर, गांधीनगर जो गुजरात की कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में यानी जो डेमोक्रेसी इंडेक्स है उसमें कौन सी देश ने टॉप किया, यानी पहले नंबर पे कौन सा देश था? तो ये था नॉर्वे। कौन सा देश पहले नंबर पे था? नॉर्वे। दूसरे नंबर पे था आइसलैंड, तीसरे नंबर पे था स्वीडन, तीसरे नंबर पे था स्वीडन। और भारत की क्या रैंक थी इसमें? इसमें हमारी रैंक थी 53, यानी लोकतंत्र सूचकांक, ये इंडेक्स ये बताता है कि कौन से देश का लोकतंत्र कितना सफल है, तो उसमें हमारी रैंक थी 53, नंबर एक पे था नॉर्वे। और इस इंडेक्स को लॉन्च कौन करता है? इसको लॉन्च करता है ई आई यू, यानी इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, जिसका हेडक्वार्टर है लंदन में, लंदन यूके। और ये बना था 1946 में, यानी वर्ल्ड वार द्वितीय विश्व युद्ध जब खत्म हुआ था उसके एक साल बाद, यानी जब यूनाइटेड नेशन बना था उसके एक साल बना था ई आई यू। और आपको पता होगा कुछ दिन पहले ही हेनले पासपोर्ट इंडेक्स आया था, जिसमें जापान था नंबर एक पे, इंडिया की रैंक थी एट्टी फिफ्थ, जापान था नंबर एक पे। और अगर हम और इंडेक्स के बारे में डिस्कस करें तो जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आया था H D I, H D I, उसमें था नॉर्वे नंबर एक पे, इंडिया की जो रैंक थी वो थी 131 यानी 31। और जो पीस इंडेक्स आया था, जो पीस इंडेक्स आया था उसमें आइसलैंड था नंबर एक पे और इंडिया की रैंक थी एक सौ उनतालीस। और स्वीडन किसमें नंबर एक पे था? तो एक जो जलवायु परिवर्तन सूचकांक आया था उसमें था स्वीडन नंबर एक पे और भारत की रैंक थी उसमें दस। तो नॉर्वे की जो कैपिटल है वो है ओस्लो, नॉर्वे की कैपिटल है ओस्लो। और जो करेंसी है यहाँ की वो है क्रोन, क्रोन। हाल ही में कौन सा देश कोलंबो टर्मिनल परियोजना से बाहर हो गया है? तो ये कौन सा देश बाहर हो गया? ये टर्मिनल बना रहे थे इंडिया, जापान और श्रीलंका, ये दोनों मिलके, तो इसमें भारत को बाहर कर दिया गया है। श्रीलंका जी गवर्नमेंट है अभी फिलहाल, जिसके पीएम हैं महिंदा राजपक्षे और जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं गोटाबाया राजपक्षे, वो चाइना प्रो गवर्नमेंट है वहाँ की, तो इसलिए उन्होंने इंडिया को इस प्रोजेक्ट से बाहर कर दिया गया, बाहर कर दिया है। और श्रीलंका जी जो कैपिटल है वो जो फाइनेंशियल कैपिटल है वो है कोलंबो, और जो एग्जीक्यूटिव कैपिटल है वो है महिला वर्धने कोट्टे, महिला वर्धने कोट्टे, ये है उसकी फाइनेंशियल एग्जीक्यूटिव कैपिटल। और जो साउथ एशिया का जो सबसे ऊंचा टावर है वो है लोटस टावर, जो कि है श्रीलंका में। और श्रीलंका और इंडिया के बीच में जो स्ट्रेट है, पतला सा रास्ता है, समुद्री रास्ता, उसको बोलते हैं पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट।
हाल ही में अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? अलर्ट बीइंग आइकन से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये ये अवार्ड दिया गया है ए आर रहमान को। ए आर रहमान, जिनको आप सब जानते होंगे, ये मशहूर जो है संगीतकार हैं। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें, और ये अवार्ड देता कौन है, ये अवार्ड कौन देता है? तो ये देता है बायोकॉन, बायोकॉन, जिसके हेड हैं किरण मजमूदार। किरण। और अगर हम ऑप्शंस को डिस्कस करें तो अभी हाल ही में सोनू सूद को निर्वाचन आयोग ने पंजाब का आइकॉन यानी निर्वाचन आइकॉन नियुक्त किया है। और जॉन अब्राहम जो हैं इनको PETA of the year, PETA of the year का अवार्ड मिला है, PETA of the PETA person of the year. और जो सुनील शेट्टी हैं इनको अभी जो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी, उन्होंने अभी इनको जो डिब्बे वाले हैं वहाँ के, उनकी मदद करने के लिए कोरोना काल के दौरान, तो उनके उसके लिए एक सम्मान दिया है इनको, जिसका नाम है Bharat Ratna doctor Ambedkar award. Bharat Ratna doctor Ambedkar award ये दिया गया था सुनील शेट्टी को भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा, जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर, गवर्नर हैं। हाल ही में संगीता बहादुर को किस देश का भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया है? तो संगीता जो बहादुर हैं ये कौन सी देश की एम्बेसडर बनी है भारत के लिए? तो ये बनी है माल्टा की, माल्टा की एम्बेसडर बनी है। और माल्टा की जो कैपिटल है वो है विलेटा, विलेटा डबल एल है इसमें, विलेटा। और जो करेंसी है वो है यूरो, यूरो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने अपना पहला वाणिज्यिक जैव ईंधन रॉकेट लॉन्च किया है? जैव ईंधन, कॉमर्शियल जैव ईंधन लॉन्च किया है। तो ये किसने लॉन्च किया है? ये एक अमेरिकन कंपनी है जिसका नाम है ब्लू शिफ्ट, ब्लू शिफ्ट। इसने जैव ईंधन रॉकेट लॉन्च कर दिया, कॉमर्शियली इसको हम यूज़ कर सकते हैं। और जो स्पेस एक्स है ये है किसकी? ये है एलॉन मस्क की कंपनी। और इन्होंने अभी एक रिकॉर्ड बनाया था आकाश में एक साथ सबसे ज़्यादा सैटेलाइट लॉन्च करने का, सबसे ज़्यादा सैटेलाइट लॉन्च करने का। और इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था ये था इसरो के पास, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। तो कितने रॉकेट एक साथ लॉन्च किए थे ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। और जो नासा है वो यूएसए की स्पेस एजेंसी है, और जो इसरो है ये नासा बना था 1958 में, इसरो बना था इसके 11 साल 1969 में। तो ब्लू शिफ्ट में जैव ईंधन लॉन्च किया है, और जैव ईंधन को लागू करने वाला, जैव ईंधन पॉलिसी को लागू करने वाला जो पहला राज्य था इंडिया में वो था राजस्थान।
राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड चेस फेडरेशन के अनुसार दिसंबर 2020 तक भारत में किस राज्य से अकेले 24 ग्रैंड मास्टर हैं? यानी इस राज्य से ही अकेले 24 ग्रैंड मास्टर हैं। तो पहली बात तो ये इंडिया से कितने ग्रैंड मास्टर अभी तक बने हैं? तो ये बने 67। और जो पहले ग्रैंड मास्टर थे इंडिया के, उन सब, उनका नाम है विश्वनाथ आनंद, जिनको आप सब जानते होंगे। और जो अभी लेटेस्ट जो आखिर में बने हैं सिक्सटी सेवन, वो हैं लियोन, लियोन मेडका, जो कि हैं गोवा से, गोवा से। तो ये सिक्सटी सेवन बनी है। और जो ग्रैंड मास्टर हैं पूरे वर्ल्ड के, वो कौन है? Magnus Carlsen, Magnus Carlsen. तो जो 24 ग्रैंड मास्टर बने हैं अकेले राज्य से, वो है तमिलनाडु, तमिलनाडु। और जो विश्वनाथ आनंद थे, जो पहले ग्रैंड मास्टर थे, वो भी थे तमिलनाडु से, वो भी थे तमिलनाडु से। तो ये भी आपको याद रखना। अब लौटते हैं अपने आज के क्वेश्चन पे। तो इसका जो आंसर है, सही आंसर वो है जो बांधवगढ़ है, ये भी है मध्य प्रदेश में। इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच नेशनल पार्क, ये भी है काफ़ी फेमस मध्य प्रदेश में। माधव नेशनल पार्क जो है वो भी है मध्य प्रदेश में। तो ये तीनों नेशनल पार्क हैं मध्य प्रदेश में। और जो बंदीपुर नेशनल पार्क है ये है कर्नाटका में। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, बंदीपुर। और मध्य प्रदेश में काफ़ी सारे नेशनल पार्क हैं, उन सबका नाम आपको याद होना चाहिए, जैसे fossil national park, Kanha national park, Panna national park, Madhav national park और Sanjay national park, Van Vihar national park और सतपुरा नेशनल पार्क। तो ये सारे नाम आपको याद होने चाहिए। और ये जो तीन नेशनल पार्क हैं ये तो है ही। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल 6 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की वीडियो के साथ रात को 8 बजे। डेली हम अपलोड करते हैं करंट अफेयर्स की वीडियो रात में 8 बजे। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइलिंग।